दोस्तों पिछले कुछ सालों में प्रीमियम रेंट स्मार्टफोंस में वनप्लस का नाम सबसे आगे आच चुका है वनप्लस लगातार कुछ ना कुछ ना इनोवेशन्स पर काम किये जा रहे हैं और इस सल में भी आपको वनप्लस की तरव से कुछ नया देखने को मिलेगा तो चलिए दोस्तों इस वीडियो की और बढ़ते हैं हाई गाईस मैं हूँ शोमाली स्वागत आपका मिस्टेनिक चाहें पर सबसे पहले सबस्क्राइब किजे मिस्टेनिक चाहें को और बेल आइकन को तबहाए लेटिस्ट रिपाँजी आपडिस सबसे पहले देखने के लिए दोस्तों OnePlus ने पहले से इस साल का flagship OnePlus 8 सिरीज पर काम करने शुरू कर दिया है लिक्स के अनुसार कमपणी इस साल OnePlus 8 के तेल ने विरियंस लॉंच करने वाले हैं जो की OnePlus 8 Pro, Light and Base विरियंट होगा अब देखना ही है कि इंडियन मार्केट में OnePlus 8 सिरीज कितने विरियंस के साथ आते हैं और इस पार OnePlus 8 सिरीज का रिलीस डेट 2020 के सेकेंड क्वाटर के शुरूआत में ही हो सकता है हाला कि कमपणी अभी तक डिवाइसेस के बारे में ज्यादे कुछ रिविल नहीं क्या है लेकिन लेटेस लिक्स के अनुसार कमपणी OnePlus 8 सिरीज पर जोड़ो सोड़ो से काम कर रहे हैं तो उसमें से OnePlus 8 Pro के कुछ लिक्स सामने आये हैं OnePlus 8 Pro स्मार्टफोन को Geekbench पर लिस्टेड होते देखा गया है जिससे डिवाइस का कुछ hidden key specs and features रिविल हुए है और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मिस्टेडिगर चाहे को सब्सकाइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सकाइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस काना बिल्कुल भी ना भूले और हाँ दोस्तों इस वीडियो पर 50 likes का target है अगर topic अपको अच्छा लग रहा है तो एक like जरूर कर दीजिएगा आगे बढ़ते हैं OnePlus 8 Pro को Geekbench के database पर model number Galilean 2023 के नाम से दिखाया गया है स्मार्टफोन Qualcomm का latest flagship processor Snapdragon 865 के साथ आएगा और यह आपका Snapdragon 865 processor है क्योंकि इसमें भी Sony Xperia flagship के समान motherboard कोना का ही नाम है और ओन बोर्ट 2HGV RAM प्लास इंटर्नल 256GB मैक्सिमम स्टोरेज और इसमें base parent 8GB प्लास 120GB स्टोरेज होगा लिक्स के अनुसार device under 10 out of the box आएगा Geekbench के रिजल्स के अनुसार OnePlus 8 Pro ने Single core score में 4296 और multi core score में 12531 हासिल किया है दोस्तों डिस्पे की बात करें तो OnePlus 8 Pro में top left corner पर punch hole में camera होगा साथ ही में curved tablet display भी जिसमें कि आपको 120Hz display refresh rate मिलेगा और साथ ही में in display finger bean sensor भी होगा जिसमें कि आपको new screen unlock animations भी मिलेगा और phone 50W super war first charging support के साथ आने वाला है और rear side में invisible quad camera का setup होगा जो की एक नया interesting technology हमें देखने को मिल सकता है और दोस्तों फिलाल यही update है OnePlus 8 Pro के बारे में आगे कुछ और भी updates मिलता है तो मैं आपको ज़रूर से share कर दूँगी तब तक के लिए मिस्टेनिया चाहें के साथ बने रही है दोस्तों बड़ा update आ रहे है कि OnePlus ने screen technology एरियम में अपने development को अन्भिल कर दिया है OnePlus का upcoming flagship smartphone OnePlus 8 का भी एक highlighted aspects rebuilt हुआ है जिसमें 120 Hz का display refresh rate और 240 Hz का screen sampling rate के साथ 2K OLED display का feature होगा जो की industry में सबसे highest है इसके अलबा ये भी पता चला कि OnePlus के ने screen में JNCD यानी the just noticeable color difference less than 0.8 का highest color reproduction standard है जो iPhone 11 Pro Max के JNCD less than 0.9 को beat करता है और OnePlus gaming community में भी बहुत active है तो कोई doubt नहीं है कि OnePlus mobile gaming experience को और बहतर करने के लिए higher refresh rate पर भी काम कर रहे है तो दोस्तो ऐसे योटिस जानने के लिए Miss JNCD चैन के साथ बने रही है तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही thank you guys अब सब को वीडियो पर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें नीचे कमेंस भी करें ताकि मैं आप सब के लिए और भी बैतने वीडियो बढ़ना से हूँ चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले मैं शुमाली मिलते हूँ आप से अगले वीडियो में तब तक लिए खुश रहिए जाए हिंद